तो फाइनली इस वीडियो में हम Unboxing करेंगे Lenovo के Idea Fair Slim 3 AMD Ryzen 5 5500U वाले वेरेंट की इस वीडियो के लिए बहुत सारे लोगों ने request की है और ये वीडियो पॉसिबल हो पाया है बरत राम जी की बज़त से तो उनके लिए एक बिग सोट आउट बनता है अगर आप भी अपने नए laptop के Unboxing वीडियो हमारी चैनल के साथ में Share करना जाते हो तो फ्रेंड्स आप मुझे Instagram पे Contact कर सकते हो तो इस वीडियो में हम Detail में बात करेंगे इस laptop के बारे में इस laptop के Unboxing देखेंगे तो वीडियो काफी helpful देने वाला है वीडियो को एंड तक जरूर से देखना अगर चैनल पे पहली बाद चैनल को सब्सक्राइब करो नोटिफिकिसम प्रेस करो ताइक कोई भी वीडियो आप से मिसना हो तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किये फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि लेनो का आईडिया फेर सिलिम 3 अभी हाली में लोंच वा है और इस laptop में में बहुत सारी अच्छे फिचर्स के ओप्शन देखने को मिल जाते है और आपको पता ही होगा कि लेनो ही एक मातर ऐसा ब्रांड है जो कि आपको बजट में अच्छे लेप्टोप कर देता है तो इस वीडियो में हम अन्बोक्सिंग करेंगे लेनो के आईडिया फेर सिलिम 3 लेप्टोप की अगर आपको एक ऐसा लेप्टोप बाय करना है जिस पर आपको वीडियो डिटिंग करनी है ग्राफिक्स वाले काम करने है अपना ओफिस वर्क करना है या इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे रिजन्स भी बताऊंगा जिस वज़े से आप इस लेप्टोप को कंशिडर कर सक सकते हो तो चलिए अब इस लेप्टोप के अन्बोक्सिंग देख लेते हैं तो सबसे पहले हम बरत नाम को थेंक्स बॉलते हैं उनकी वज़े से ये वीडियो पॉसिबल हो पाया है अगर आप भी अपने नए लेप्टोप की अन्बोक्सिंग हमारे चैनल के साथ में सेर करन जाते हो तो आप अपने लेप्टोप को गिप्ट्रेप करवा सकते हो तो चलिए अब इस गिप्ट्रेप को हटा लेते हैं यहाँ पर हमें लेप्टोप का बॉक्स देखने को मिल जाता है लेप्टोप के बॉक्स के ऊपर हमें configuration details देखने को मिल जाएगी और manufacturing details देखने को मिल जाएगी और यहाँ पर clearly mention कर रहा है इस लेप्टोप में आपको full HD IPS panel की display देखने को मिल जाएगी तो इन सबी चीजों के बारे में हम आगे detail में बात करने वाले है चलिए अब लेप्टोप के बॉक्स को unbox कर लेते हैं काफी decent packaging हमें आपर देखने को मिल जाती है यह लेप्टोप का charger है जो की 65 वर्ट का रहने वाला है यह आपको laptop देखने को मिल जाता है काफी अच्छी packaging के साथ में आता है delivery के दोरान आपका laptop damage नहीं होगा तो यह लेप्टोप की user manuals है और यह लेप्टोप का IDF8 Slim 3 laptop है जो की काफी एच्छी quality के साथ में आने वाला है और इसका color arctic gray है जो की आपको काफी ज़्यादा attract करेगा यह लेप्टोप देखने में भी काफी प्यारा है 14 इंच की size वाला laptop है तो इसका weight भी कम रहेगा तो सबसे पहले इस लेप्टोप का boot time test देख लेते है within 10 seconds में यह लेप्टोप boot हो जाएगा और यह लेप्टोप काफी fast रहेगा इसमें हमें 512GB के SSD देखने को मिल जाती है जिसकी read and write speed काफी ज़्यादा है तो उसी की वज़र से यह लेप्टोप काफी ज़्यादा fast रहेगा अब चलिए देख लेते हैं इस लेप्टोप का finger pin reader कितना quickly से work करता है तो फ्रेंट्स आपने देखा इसका finger pin reader भी काफी ज़्यादा fast रहेगा अब इस लेप्टोप में confirm कर लेते हैं कि backlit keyboard का option है या नही तो फ्रेंट्स आपने देखा इस लेप्टोप में हमें दो लेविल की backlit keyboard का option देखने को मिल जाएगा यहाँ पर confirm हो चुका है कि इस लेप्टोप में backlit keyboard है और finger pin reader भी है तो यह दोनों ही फिसर आपको काफी ज़्यादा पसंद आने वाले है और इस प्राइज रेंज के लेप्टोप में आपको यह वाली चीज़े कोई भी उफर नहीं करेगा अब इस लेप्टोप की इस figures की quality देख लेते है हमें आप डोल भी audio का support देखने को मिल जाता है इस यह जैसे इस लेप्टोप की audio quality काफी जबर्दस तरहने वाली है आप इस लेप्टोप की display quality भी देख सकते हो हमें आप फुल HD IPS panel देखने को मिल जाता है 300 nights और 45% का NTSC support देखने को मिल जाएगा तो display इस लेप्टोप की काफी awesome रहेगी और हमें आपर anti-clear coating भी देखने को मिल जाती है इसी वज़े से यह laptop आपको काफी ज़्यदा पसंद आने वाला है अगर आप अपने laptop को up to 5 hours तक यूज करते हो तो anti-clear display must है इससे आपके आखो को ज़्यदा नुक्सान नहीं होगा तो इस laptop में हमें anti-clear display देखने को मिल जाएगी और display quality इस laptop की काफी awesome है हमें आपर काफी कम badges देखने को मिलती है तो यह laptop काफी attractive रहने वाला है इस laptop के weight की बात करें तो हमें आपर around 1.5 kg का weight देखने को मिल जाता है और आप इस laptop को easily carry कर सकते हो build quality इस laptop की काफी solid रहेगी हमें आपर metal और plastic दोनों का ही use देखने को मिल जाता है तो build quality से आपको कोई भी compromise नहीं करना पड़ेगा इस laptop में आपको webcam के साथ में privacy setter का option भी देखने को मिल जाएगा जो कि आपको काफी ज़्यदा पसंद आने वाला है और battery की बात करें तो हमें आपर 3-cell 45Wh की lithium-ion battery देखने को मिल जाती है और हमें आपर rapid charge technology का भी support देखने को मिल जाता है तो laptop का battery backup लगवख 4-5 गंठे का आसानी से देखने को मिल जाएगा ports की बात करें तो हमें आपर left side में powering port देखने को मिल जाएगा एक USB 2.0 type A का port देखने को मिल जाता है एक HDMI port देखने को मिल जाता है एक USB 3.2 generation 1 type C का port देखने को मिल जाएगा और एक 3.5 mm का headphone microphone combo देखने को मिल जाता है वहीं पर हमें right side में एक multi format SD card reader slot देखने को मिल जाता है और एक USB 3.2 generation 1 type A का port देखने को मिल जाता है तो इस laptop में सभी latest sports को option देखने को मिल जाएंगे इस laptop की configuration की बात कर लेते हैं हमें यहाँ पर AMD Ryzen 5 5500 UCPU देखने को मिल जाता है 8GB की RAM देखने को मिल जाएगी जिसको आप 12GB तक upgrade कर सकते हो 512GB की M.2 NVMe SSD देखने को मिल जाती है और इस laptop में आपको storage extend करने का slot भी देखने को मिल जाएगा AMD Redon Vega 7 graphics का option देखने को मिल जाएगा 14 इंच की full HD IPS panel की display देखने को मिल जाती है 3 share 45Wh के लिए थैमान battery देखने को मिल जाएगी और laptop के साथ में 65W का AC adapter आने वाला है HD webcam का option देखने को मिल जाएगा हमें आपर IPS panel की display देखने को मिल जाती है जिसमें हमें 300 nights की brightness देखने को मिल जाएगी जो कि इस price range के laptop में आपको कोई भी offer नहीं करता है HD webcam का option देखने को मिल जाएगा और इसमें privacy shutter का option भी देखने को मिल जाता है fingerprint reader का option देखने को मिल जाएगा RAM upgrade का option देखने को मिल जाएगा storage upgrade का option देखने को मिल जाएगा USB type C port देखने को मिल जाता है Dolby audio का support हमें आपर देखने को मिल जाएगा और latest Wi-Fi 5 और Bluetooth 5.1 का support देखने को मिल जाएगा तो इस laptop में काफ यह अशे features के option देखने को मिल जाते है और इनी मिज़े से आप इस laptop को consider कर सकते हो तो और अन्डर 55,000 के budget में यह laptop काफी अच्छा option होने वाला है यहाँ पर आप casual gaming कर सकते हो अपने videos को edit कर सकते हो graphics वाले काम कर सकते हो और study purpose के लिए भी यह laptop काफी अच्छा option होने वाला है तो इस laptop को हम all-rounder laptop बहुत सकते है 55,000 के budget में और अगर guys आप इस laptop को upgrade करना साथते हो तो हमें आप RAM upgrade का option देखने को मिल जाता है और storage extend करने का option भी देखने को मिल जाता है और यह वाले feature आपको काफी ज़्यादा attract करने वाले है इस laptop में हमें privacy setter का option देखने को मिल जाता है backlit keyboard का option देखने को मिल जाएगा और fingerprint reader का option देखने को मिल जाता है तो इस laptop में features की कोई भी कमी देखने को नहीं मिलती है और आप इस laptop को 55,000 के budget में consider कर सकते हो और यह laptop HP के 14S FQ1030A यह laptop से तक काफी ज़्यादा बेटर रहने वाला है अगर आपको यह laptop बाए करना है तो description box में link मिल जाएगी आप जाकर इस laptop को बाए कर सकते हो और laptop को लेकर अगर आपको कोई भी doubt है तो मुझे Instagram पर follow करो वहाँ पर message करो मैं आपको जुरूर से reply करूंगा तो अमीद करता हूंगा इस आपको मारे यह वीडियो पसंद आपने तो वीडियो को लाइक कर दो चैनल पर पहली बाए चैनल के सब्सक्राइब करो मिलते हैं आपको नेक्स वीडियो में तब तक कि लिए गुडबाई दो झाल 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 झाल